हाय एवरीवन तो ये वाला जावा एंड ऊप सीरीज़ के मॉड्यूल वन का टॉपिक फोर्थ है, ठीक है? इस टॉपिक में क्या करने वाले हैं? इंटरव्यू के Questions मींस ये तीन Questions हैं जो काफ़ी ज़्यादा इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, ठीक है? तो देखो, पहला क्वेश्चन क्या है कि can we use different file and class name in Java इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि यहाँ पे ये जो फ़ाइल का नाम है, ये हमने सेव किया है हेलो डॉट जावा से, ठीक है? यहाँ पे ये हेलो लिखा हुआ है, ठीक? यहाँ पे जो क्लास का नाम है, ये हमारा एग्जैक्टली हेलो है, ठीक है? क्या हम इन दोनों नाम को डिफरेंट कर सकते हैं? पहला क्वेश्चन ट्रू और फॉल्स में आंसर देना है कि क्या हम ये दोनों नेम डिफरेंट कर सकते हैं? जो भी फ़ाइल का नेम है एंड जो भी क्लास का नेम है, क्या हम वो डिफरेंट कर सकते हैं? तो इसका आंसर है यस। एंड अगर इसका आंसर यस है तो क्या ऐसी कंडीशन होगी जिस कंडीशन का यूज़ करके हम इन दोनों नाम्स को डिफरेंट कर सकते हैं? तो एक बार चेक करते हैं। देखो नॉर्मल सा अभी ना इन दोनों के नाम को डिफरेंट कर देते हैं, ठीक है? यहाँ पे चेंज कर देते हैं एबीसी ठीक है? इसको कर दिया एबीसी अब एक बार इस फ़ाइल को करते हैं रन कंपाइल इसको करा हमने कंपाइल ठीक है? देखो कंपाइल करने से एरर आ गया। इन्होंने क्या कहा कि ना एबीसी जो क्लास है, वो पब्लिक है। जो एबीसी क्लास है, वो पब्लिक है तो ये चल नहीं रही। तो हमने कहा एक बार पब्लिक हटा के देख लेते हैं, ठीक है? अगर पब्लिक हटाया, अब एक बार इसको करते हैं कंपाइल ठीक है? तो देखो, जब मैंने यहाँ पे इसको करा कंपाइल मैंने करा हेलो डॉट जावा को कंपाइल ये कंपाइल हो गई। एंड कंपाइल होने के बाद ये तो हमें पता है कि हमारी एक एक्स्ट्रा फ़ाइल बन जाती है, ठीक है, जो कि बाइट कोड होती है। देखो, यहाँ पे ये बन गई एबीसी डॉट क्लास जो भी इस क्लास का नाम था एग्जैक्टली उसी नाम का बाइट कोड यहाँ पे बन जाएगा। अब अगर हमें इस बाइट कोड को करना है रन तो कैसे कर सकते हैं? बाइट कोड को कैसे रन करते हैं? जावा स्पेस फ़ाइल का नाम एबीसी देखो एंटर करते हैं। क्या ये कोड चल गया? ये कोड भी चल गया एंड इन दोनों फाइल्स के नेम भी अलग हैं। यहाँ पे हेलो है, यहाँ पे एबीसी है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि हाँ हम नाम चेंज कर सकते हैं एंड कंडीशन क्या है कि जो क्लास का नाम है उसके आगे पब्लिक नहीं होगा। एंड अगर हम पब्लिक लगाते हैं तो जिस क्लास के आगे पब्लिक लगाया है, जो उसका नाम है, वही हमारी फ़ाइल का नाम होना चाहिए, ऐसा कुछ, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहते हैं कि can we have multiple parallel classes in single dot Java file इसका मतलब क्या है? देखो, अभी तो हमारे पास यहाँ पे सिर्फ़ एक ही क्लास है। क्लास ए बी सी ऐसे बंद हो गई। क्या हम ऐसे मल्टीपल क्लासेस लिख सकते हैं क्या पैरेलल में? देखो कि class P Q R class X Y Z ठीक है? पहला क्वेश्चन कि क्या हम ऐसे पैरेलली क्लास लिख सकते हैं? ठीक है, क्या हम पैरेलली क्लास लिख सकते हैं? तो इसका आंसर है यस हम ऐसे कर सकते हैं। अगर हम ऐसे कर सकते हैं तो इसके बाद दो क्वेश्चंस बन सकते हैं। पहली, किस कंडीशन में कर सकते हैं? एंड दूसरी, इनको रन कैसे करेंगे? हमारे पास चार फाइल्स हैं तो हम किस फ़ाइल के नाम के बेसिस पे रन करेंगे? ठीक है, पहली कंडीशन पहली, पहला क्वेश्चन अगर यस है तो उसके बाद कंडीशन बताओ जिस कंडीशन में हम इन सारी फाइल्स को, हम इन सारी क्लासेस को पैरेलली रख सकते हैं। तो देखो कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है कि क्लासेस के नाम डिफरेंट होने चाहिए। क्लासेस के नेम डिफरेंट होने चाहिए। ठीक है? तो एक बार कर देते हैं, इसी को कॉपी कर लेते हैं एक बार। ठीक है? हम्म यहाँ पे आ गया। एबीसी देखो, अगर ये एबीसी है एंड यहाँ पे भी एबीसी है तो ये एरर दे रहा है। बट अगर मैं यहाँ पे कर दूँ पी क्यू आर तो अब इसमें कोई भी एरर नहीं है। ठीक है? अब एक और फ़ाइल बना लेते हैं एक्स वाई जेड ठीक है? यहाँ पे एक और पैरेलल में बना ली पी क्यू आर यहाँ भी है, यहाँ भी है, इसीलिए एरर दे रहा है। ये बना ली एक्स वाई जेड इसमें पी क्यू इसमें प्रिंट कर देते हैं पी क्यू आर कि हम पी क्यू आर में है। इसमें प्रिंट कर देते हैं एक्स वाई जेड ठीक है? अब सेकंड क्वेश्चन था कि हम इसको कंपाइल एंड रन कैसे करने वाले हैं। ठीक है? तो देखो, इसको कंपाइल कैसे करेंगे? इसको कंपाइल नॉर्मल सी, ये जो फ़ाइल है, इसका नाम लिख देंगे। ठीक है? देखो, पहले इस, ये जो पुरानी हमारी क्लास बन रखी थी, इसको कर देते हैं डिलीट। अब इसको करते हैं कंपाइल कैसे? Java c space hello dot Java enter किया। देखो, यहाँ पे सिर्फ़ हेलो डॉट जावा थी अभी, बट अब क्या क्या बन गया? A B C dot class P Q R dot class X Y Z dot class जितनी भी क्लासेस यहाँ पे थी, सबकी फाइल्स हमारी यहाँ बन चुकी हैं। अब किसी ने कहा कि ना एक्स वाई जेड वाली चला दो। एक्स वाई जेड चलाने के लिए क्या ही करना है? Java space X Y Z enter करूँगा तो क्या आना चाहिए? हेलो एक्स वाई जेड ठीक है? अगर मैं यहाँ पे पी क्यू आर चला देता हूँ तो क्या आएगा? हेलो पी क्यू आर ठीक है? ये हो गया सेकंड क्वेश्चन तो सेकंड क्वेश्चन में क्या क्या कंडीशन थी? सेकंड क्वेश्चन में कंडीशन पहली क्या थी कि कंडीशन बताओ, किस कंडीशन में चलना चाहिए। मैंने कहा कि ना इन सबके नाम डिफरेंट होने चाहिए एंड पब्लिक भी नहीं होना चाहिए। पहला नाम डिफरेंट एंड दूसरा पब्लिक नहीं होना चाहिए। ठीक है, ये समझ में आ जाएगा नेक्स्ट वीडियो में कि पब्लिक क्यों नहीं होना चाहिए या फिर सारे पब्लिक क्यों नहीं होने चाहिए। इसके बाद जो दूसरी कंडीशन आई, वो क्या कंडीशन आई कि ना दूसरा क्वेश्चन क्या था कि ना इसको रन कैसे करेंगे। तो इसको रन जो भी बाहर वाली फ़ाइल का नाम है उसके बेसिस पे रन कर दो एंड इन सबके बाइट कोड वो हो जाएँगे, बन जाएँगे। देखो किसके बेसिस पे कंपाइल, पहला काम होता है कंपाइल, दूसरा काम होता है रनिंग। तो जो भी यहाँ पे फ़ाइल है उसके बेसिस पे कंपाइल कर दो एंड उन जितनी भी क्लासेस है उनके रिस्पेक्टिव बाइट कोड हमारे पास आ जाएँगे। एंड जब रन करना है, जोन सा बाइट कोड रन करना है, जोन सी क्लास रन करनी है, उसका नाम लिख देंगे एंड वो अपने आप रन हो जाएगी। ठीक है, हम्म इसके बाद आते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन क्या है कि how many parallel classes can have public access. इसका मतलब क्या है, क्या मैं इन फाइलों में पब्लिक लगा सकता हूँ, इन क्लास में पब्लिक लगा सकता हूँ? मैंने बहुत सारी पैरेलल क्लासेस लिख दी हैं, यहाँ पे एक ये है, एक ये है, एक ये है। क्या मैं इनमें पब्लिक लगा सकता हूँ? अगर यस, क्या मैं इन फ़ाइल में, इन क्लास में पब्लिक लगा सकता हूँ? अगर यस, तो मैक्स टू मैक्स कितनी फ़ाइल, कितनी क्लास के आगे पब्लिक लगा सकता हूँ? पहला क्वेश्चन, पब्लिक लगा सकता हूँ? अगर यस, तो मैक्स रेंज बताओ कि एटमोस्ट कितनी क्लासेस के आगे, मतलब इसके आगे भी पब्लिक लगा दिया, इसके आगे भी पब्लिक लगा दिया, तो कितनी क्लासेस के आगे पब्लिक लगा सकता हूँ? पहला क्वेश्चन ये, ठीक है। एंड दूसरा क्वेश्चन दोबारा कि इसको कंपाइल कैसे करेंगे, ठीक है। देखो, तो अगर मैंने कहा कि ना इसके आगे पब्लिक लगा सकते हैं, अगर पैरेलल क्लास है ना तो उनके आगे पब्लिक लगा सकते हैं, ठीक है। अब पॉइंट डिसाइड करते हैं कि रेंज, कि एटमोस्ट कितनी क्लासेस के आगे पब्लिक लग सकता होगा, ठीक है, ये डिस्कस करते हैं। मैंने कहा अगर मैंने यहाँ पे पब्लिक लगाया, ठीक है, तो फ़र्स्ट क्वेश्चन का मतलब क्या था कि अगर मैं पब्लिक लगाता हूँ तो जो भी क्लास पब्लिक है, अगर यहाँ एबीसी है तो यहाँ होना चाहिए एबीसी, वरना तो ये चलेगी ही नहीं, ठीक है। मैंने कहा इसके आगे भी पब्लिक लगा दिया, इसके आगे भी पब्लिक लगा दिया, अगर इन दोनों के आगे पब्लिक लगा दिया तो ये वाली जो फ़ाइल का नाम है, ये फ़ाइल का नाम इन दोनों को मैच करना चाहिए। मैंने लिख दिया A B C X Y Z, ठीक है। तो ना तो ये ए बी सी को मैच कर रहा है कंप्लीट, ये कंप्लीट नाम ए बी सी है क्या? नहीं है। ना तो ये एक्स वाई जेड को मैच कर रहा है। इसका मतलब क्या है कि मैं एटमोस्ट ज्यादा से ज्यादा एक फ़ाइल का नाम, एक क्लास का नाम पब्लिक कर सकता हूं। अगर मैं दो का करूंगा तो मैं इस फ़ाइल का नाम कैसे डिसाइड करूंगा कि इस फ़ाइल का नाम क्या होना चाहिए? तो एटमोस्ट एक का होना चाहिए। देखो अगर मैं यहाँ पे कर दूं पब्लिक, ठीक है, देखो अगर मैंने यहाँ पे कर दिया पब्लिक, ठीक है, देखो अब इसके साथ इशू क्या आया, इसने कहा एक बार इसको रन और कर देते हैं, हम्म। इसको कंपाइल करते हैं एक बार। देखो ये किया इसको कंपाइल, जब कंपाइल किया तो इसने सेम इशू जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन में आया था, ये क्या कह रहा है कि ये पब्लिक है, ये पब्लिक है, या तो इसको नॉन पब्लिक करो, अगर नॉन पब्लिक नहीं करना तो यहाँ पे लिखो हेलो हेलो, ठीक है। अब अगर मैं इन फाइल्स को कर दूँ डिलीट, जो भी मेरे बाइट कोड्स बन रखे थे, ठीक है, तो देखते हैं क्या होने वाला है। अब रन करते हैं, तो कंपाइल किया, कंपाइल करते ही वो क्लासेस मेरी वापस आ गई, ठीक है। तो लास्ट पॉइंट क्या है कि ना अगर हमारी पैरेलल क्लासेस हैं तो उसमें से एट मैक्स एक क्लास पब्लिक हो सकती है, एंड जो भी क्लास पब्लिक है उसका नाम और जो बाहर वाली फाइल है जिस फाइल के अंदर वो क्लास है उन दोनों का नाम सेम होना चाहिए, ठीक है। तो ये तीन Questions थे, काफी ज्यादा पूछे जाते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.